सूर्य को जल देने के होते हैं कई फायदे, यह है अर्घ्य देने का तरीका। भगवान सूर्य को आत्मा और ग्रहों का राजा माना जाता है। हिंदू धर्म में इनकी पूजा पाठ और अर्घ्य का विशेष महत्व है। मान्यता है कि सुबह सूर्य को अर्घ्य देने से सुख सौभाग्य में वृद्धि होती है। लेकिन क्या आपको पता है सूर्य को जल कैसे दें, यानी सूर्य को अर्घ्य देने का सही तरीका? मान्यता है कि विधि विधान से अर्घ्य देने से ही संपूर्ण शुभ फल प्राप्त होता है। सूर्य को अर्घ्य देने का नियम। मान्यता है कि रोज भगवान सूर्य को अर्घ्य देने से भगवान भास्कर की कृपा प्राप्त होती है, धन वैभव और सम्मान की प्राप्ति होती है और कुंडली में सूर्य संबंधी दोष है तो उनका भी निराकरण होता है। तो आप एक प्रातःकाल सूर्योदय से पूर्व ही स्नान कर शुद्ध हो जाएं। दो सूर्योदय होने पर भगवान भास्कर के सामने कुश आसन लगाएं। तीन आसन पर खड़े होकर तांबे के पात्र में जल लें और इसमें मिश्री, लाल पुष्प, रोली चंदन, अक्षत मिलाएं। इसके बाद जैसे ही नारंगी किरणें दिखाई दे, दोनों हाथ से तांबे के पात्र से इस तरह सूर्य को अर्घ्य दें कि जल की धार से सूर्य दिखाई दें। मान्यता है कि इससे कुंडली में दूषित मंगल का उपचार भी होता है। चार सूर्य को अर्घ्य देते समय इसका ध्यान रखें कि जल धारा आसन पर गिरे और न कि जमीन पर। पाँच जलधारा जमीन पर गिरने से जल में समाहित ऊर्जा धरती में चली जाएगी और अर्घ्य का संपूर्ण लाभ आपको नहीं मिल पाएगा। छह इसी के साथ अर्घ्य देते समय ऊन ऐहि सूर्य सहस्रांशो तेजोराशि जगतपते अनुकंपे माम भक्त्या गृहणार्घ्य दिवाकर मंत्र का ग्यारह बार जपें। सात इसके बाद उ ही ही सूर्याय सहस्त्र किरणाय मनोवांछित फल देहि देहि स्वाहा मंत्र पढ़ें। आठ इसके बाद सीधे हाथ की अंजुली में जल लेकर अपने चारों ओर छिड़कें और अपने स्थान पर तीन बार घूमें। नौ अब आसन उठाकर उस स्थान को नमन करें। दस सूर्य को अर्घ्य देते समय गुड़ चढ़ाना चाहिए, इससे सूर्यदेव की कृपा प्राप्त होती है। सूर्य को अर्घ्य देने के फायदे। अगर दिन की शुरुआत अच्छे कार्य और अच्छी बातों से किया जाए तो उसका असर पूरे दिन हमारे मन मिजाज पर रहता है। इसका परिणाम भी सकारात्मक होता है। इन्हीं कार्यों में से एक हम अपने जीवन में डाल सकते हैं, वो है जीवन की आत्मा सूर्य को अर्घ्य देकर, उनका शुक्रिया अदा कर, उनका ध्यान कर। हिंदू धर्म में भगवान भास्कर को ग्रहों का राजा और आत्मा माना जाता है। मान्यता है कि सूर्य को जल देने से शुभ फल की प्राप्ति होती ही और सभी कष्ट दूर होते हैं।
सुख सौभाग्य, धन वैभव में वृद्धि होती है। रविवार का दिन भगवान सूर्य की पूजा का विशेष दिन माना जाता है। इस दिन पूजा की जाए तो भी उत्तम है। इस दिन सूर्य पूजा से कुंडली में सूर्य संबंधी दोष होने पर उनसे भी राहत मिलती है। एक, धार्मिक ग्रंथों के अनुसार विवाह होने में अगर देर हो रही हो तो रोज सूर्य को जल देना शुरू कर देना चाहिए। इससे लड़के लड़की के लिए अच्छे रिश्ते आते हैं। दो, सूर्य को नित्य जल देने से मान सम्मान की वृद्धि होती है। तीन, सूर्य को अर्घ्य देने वाले व्यक्ति का भाग्योदय होता है। चार, रोजाना सूर्य को जल चढ़ाने से शरीर में ऊर्जा बढ़ती है।